टीवी एक्ट्रेस संगीता घोष ने हाल ही में अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। सबसे पहले आपको बता दें, एक्ट्रेस संगीता घोष ने सीरियल देश में निकला होगा चांद से घर घर में अपनी पहचान बनाई। इन दिनों संगीता स्वर्ण घर सीरियल में स्वर्ण बेदी के किरदार में नजर आ रही है। हाल ही में संगीता ने इस बात का खुलासा किया है कि वो सात महीने की बच्ची की मां बन गई है। दोस्तों, आपको बता दें, संगीता घोष ने 2011 में पोलो प्लेयर राजवीर शैलेंद्र सिंह राठौर के साथ शादी की थी। राजवीर राजस्थान में रहते हैं और संगीता अपने काम के चलते मुंबई में रहती हैं। संगीता ने कुछ ही समय पहले एक खुलासा किया कि वो सात महीने की बच्ची की मां बन गई है। संगीता ने अपनी बेटी के जन्म की बात अभी तक सभी से छुपा कर रखी थी। संगीता ने हाल ही में बताया है कि 25 दिसंबर 2021 को उन्होंने अपनी बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम कपल ने देवी रखा है। अब जाकर संगीता ने अपनी बेटी की तस्वीरें भी पोस्ट की है। संगीता ने अपनी बेटी के साथ जो तस्वीरें पोस्ट की है, उसमें वो अपनी लाडली बेटी के साथ खेलते हुए नजर आ रहे हैं और कुछ तस्वीरों में देवी अपने पिता राजवी के साथ समय बिताते हुए नजर आ रही है। तस्वीरों में देवी की क्यूटनेस फैंस का भी दिल जीत रही है। हाल ही में बॉम्बे टाइम्स से बातचीत करते हुए संगीता ने अपनी बेटी के बारे में बात की और कहा था, देवी का जन्म पिछले 25 दिसंबर को समय से पहले हुआ था। यह एक चिंताजनक समय था क्योंकि वो 15 दिनों के लिए एनआईसीयू में थी। ऐसा नहीं कि हमने खबरें छुपाई, लेकिन हमने तब तक इसके बारे में बात नहीं करने का फैसला किया जब तक हमें ठीक समय का एहसास नहीं हुआ। कभी-कभी यह इतना अवास्तविक लगता है कि मैं अपने पति से मुझे चुटकी लेने के लिए कहती हूँ। देवी बहुत खुशमिजाज बच्ची है और मेरे पति राजवीर शैलेंद्र सिंह की कॉपी है। मैंने गायत्री मंत्र का पाठ किया जब मैंने उसे पहली बार लिया। उसने अपनी आंखें खोली और मुस्कुराई। मैं उस पल को भूल नहीं सकती। इन दिनों कपल अपनी बेटी के साथ एक खुशनुमा जिंदगी जी रहे हैं। संगीता ने एक हफ्ते पहले ही जयपुर में अपनी बेटी के लिए पूजा और हवन करवाया था। अपनी बेटी के जन्म के तुरंत बाद संगीता काम पर लौट आई। उन्हें अपने शो स्वर्ण घर की शूटिंग के लिए चंडीगढ़ जाना पड़ा। उनकी बेटी 25 जुलाई को सात महीने की हो जाएगी और जब उन्हें अपनी बेटी को छोड़कर जाना पड़ता है तो वो काफ़ी भावुक हो जाती है। वो कहती है कि शो को लेने के बारे में मेरे मन में दो राय थी, लेकिन मेरे पति ने मेरा समर्थन किया और मुझसे कहा कि वो बच्ची के लिए यहाँ है। इस तरह मेरे पास समर्थन और आत्मविश्वास जबरदस्त था। आपको बता दें, देवी के जन्म से पहले 2015 में संगीता का मिसकैरेज हो गया था। इस बारे में उन्होंने कहा था, मैं ये नहीं बता सकती कि वो अनुभव कितना बुरा था। मुझे विश्वास नहीं हो रहा था और मैं सोचती रहती कि ऐसा मेरे साथ कैसे हो गया। यह ऐसे जीवन को खोने की कल्पना करना जो आपके अंदर बढ़ रहा है, बहुत दर्दनाक था।
संगीता ने इस बात से ध्यान को डाइवर्ट करने के लिए वेब सीरीज में काम करके खुद को बिजी रख लिया। उन्होंने कहा था, मुझे आत्मविश्वास और प्रशंसा की ज़रूरत थी, इसलिए मैं काम में व्यस्त हो गई। फिर कोरोना महामारी आ गई और मेरे पति ने फिर से परिवार शुरू करने का मन बनाया। मैं वास्तव में डर गई थी, लेकिन वो उत्सुक थे तो आज हम यहाँ हैं। हमने किसी को नहीं बताया क्योंकि मैं चिंतित थी और अंधविश्वासी थी। हमने छः सात महीने बाद अपनी माँ को सूचित किया। आपको बता दें, संगीता मेहंदी तेरे नाम की, कहता है दिल जीले जरा और रिश्तों का चक्रव्यूह जैसे कई टीवी सीरियल्स में नजर आ चुकी है। तो दोस्तों, आपको संगीता की बेटी की ये तस्वीरें कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.